ओके, तो Onecard Secured Credit Card यानी एफडी बेस्ड क्रेडिट कार्ड से अनसिक्योर्ड क्रेडिट कार्ड करने का बहुत लोगों को ऑफर मिल रहा है। और इसमें मैंने पूरी वीडियो बना दी थी लाइव प्रोसेस के साथ, वीडियो के वाइसी वगैरह सारे स्टेप्स इंक्लूडेड है उसके अंदर। और इस वीडियो में देखेंगे कि क्या गलती आपको एक नहीं करनी है। बहुत ही एक छोटी सी गलती है, लेकिन आपको बेकार में वो टाइम इंक्रीज करा सकती है और ये भी लिमिटेड टाइम ऑफर चल रहा है, इसलिए कुछ भी रिस्क लेने की ज़रूरत है नहीं। देखो, उसमें आपको लास्ट स्क्रीन याद होगा पिछले वाले वीडियो में कि मैंने एक ट्रांजैक्शन कर ली थी और मेरा बिल भी पेड नहीं था, इसलिए ये कंटिन्यू यहाँ से ऑफर करने पे नहीं आ रहा था। लिखा हुआ था you have to wait to for settlement of the transaction, मतलब जब ट्रांजैक्शन सेटल हो जाएगी उसके बाद ही आपका फाइनल एफडी वगैरह का मसला आपको निकाल के कैलकुलेट करके देंगे। सही है। तो देखो, इसके लिए आपको सबसे पहला तो ये करना है कि आपको कोई भी नई ट्रांजैक्शन नहीं करनी है, क्योंकि वो सेटल होने में भी दो दिन लगते हैं, उसके बाद बिल में ऐड होगा या टोटल आउटस्टैंडिंग में ऐड होगा और फिर ही आप उसको पे कर पाओगे। ठीक है। दूसरी गलती जो आपको नहीं करनी है वो है थर्ड पार्टी ऐप से पेमेंट करना। तो देखो, इतने अच्छे अच्छे ऑफर हैं एफडी कार्ड से नॉन एफडी कार्ड में जाना, और आप अपने बेकार के 0.1% कैशबैक के लिए, 1% कैशबैक के लिए आप इसका वेट टाइम बढ़ा दोगे, क्योंकि थर्ड पार्टी ऐप से भी पेमेंट का जो सेटलमेंट है उसमें भी आपके दो से तीन दिन लग जाते हैं। आपको पेमेंट कहाँ से करना है? आपको पेमेंट करना है वन कार्ड के ऐप से। ठीक है। सबसे पहली बात, इंस्टेंट सेटलमेंट है। उसके साथ साथ आपको सिर्फ बिल अपना पे नहीं करना है, टोटल ड्यू पे करना है। मान लो ये बिल जनरेट होने के बाद भी आपने कुछ ट्रांजैक्शन की होगी, ठीक है, तो आपको ये टोटल ही बिल पे करना है। क्लियर हो गया? हाँ, दूसरी बात, आपने पूछा था कितने का कार्ड है, तो देखो फिफ्टी के का कार्ड है वगैरह वगैरह, फिफ्टी के वाली एफडी थी, और टू थाउजेंड से भी जिसका कार्ड है उसको भी मिलना शुरू हो गया ऑफर, इसलिए ऐसे डरने वाली कोई बात नहीं है कि कुछ भी भेदभाव टाइप का कुछ सीन है, वैसा कुछ नहीं चल रहा है। वो आपकी प्रोफाइल बेस्ड, आपके सिबिल बेस्ड आपको ऑफर चिपका दे रहे हैं आराम से, नो टेंशन। तीसरा आपको क्या इंपॉर्टेंट काम करना है, तीसरा आपको ये करना है कि आपको अपने कार्ड के डिटेल्स में जाना है और अपनी एफडी का स्क्रीनशॉट ले लेना है। ठीक है, वन कार्ड एक ऐसा ऐप है बहुत <laughs> बैंकिंग ऐप्स में से जो आपको स्क्रीनशॉट लेना अलाउ कर देता है, तो आप अपने एफडी का जाके स्क्रीनशॉट ले लोगे। क्यों ले लोगे? ताकि बाद में अगर आपके कुछ कम पैसे आए, ज़्यादा आए, कुछ भी आए, तो उस पर आप काम कर सको, कंप्लेन कर सको, स्क्रीनशॉट प्रूफ में रख सको वगैरह वगैरह। क्लैरिटी है? ये सारे काम करने के बाद पहला, कोई भी न्यू ट्रांजैक्शन मत करो, दूसरा, बिल वन कार्ड ऐप से पे करो, तीसरा स्क्रीनशॉट लो। ये सब करने के बाद इस कंटिन्यू पे आप क्लिक करोगे। इस कंटिन्यू पे आप जैसे ही क्लिक करोगे वैसे ही वो आपको क्लियर कर देगा कि इतना आपका एफडी का अमाउंट था, इतना करंट आपकी बिल बची हुई है और कोई ईएमआई चल रही है तो वो भी यहाँ पे एक्सप्लेन हो जाएगा और फिर रिफंड अमाउंट भी यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। इसके लिए इतने ज़्यादा प्रॉब्लम से बचने के लिए इतना अमाउंट प्लस एफडी का आपका जो इंटरेस्ट बना होगा कुछ टाइम में वो, ये सबसे बचने के लिए आप ये बिल पूरा ही क्लियर कर दो तो पूरा आपका 52 के प्लस एफडी इंटरेस्ट जो भी है वो आराम से आ जाएगा। ज़्यादा मसले करने की, ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करने की चीज़ों को कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये तीन स्टेप ज़रूर से आराम से फॉलो कर लो और बहुत ही मज़े में, बहुत ही मस्त ऑफ़र है। टू थाउजेंड की भी जिसकी एफडी है उसका भी मैंने सुना है मिल रहा है, एकदम प्रूफ के साथ बात हो रही है। और फिफ्टी के का ये वाला जो कार्ड था इसका तो प्रूफ मैंने आपको दे ही दिया। चलो फिर एंजॉय करो, ये काम करके रखना सारे, और नेक्स्ट अपडेट के साथ फिर मिलेंगे।